हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Competition crackers में। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव रिलेटेड गवर्नमेंट एग्जाम की, चाहे वो यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस हो, SSC हो, आरआरबी हो या किसी अन्य गवर्नमेंट एग्जाम की, तो आप हमारे चैनल को कर सकते हैं सब्सक्राइब, क्योंकि हमारे चैनल से आपको वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल हो जाएंगे जिससे आपकी हेल्प हो जाएगी दोस्तों इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन में। तो दोस्तों पिछली वीडियो की मैं बात करूं यानी कि लेक्चर नंबर 6 की, ये है आज का जो है ये है लेक्चर नंबर 7 ऑफ Lucent geography 20 hours course. और इससे पहले लेक्चर नंबर 6 की मैं बात करूं तो उसमें हमने डिस्कस किया था दोस्तों about earth shape and size. तो उसमें देखा था कि किस तरीके से हमारा, अ, हमने हमारी जो थ्योरी थी जो बताती थी कि अर्थ क्यूबॉइडल शेप की है या क्यूब शेप की है, उससे हमने किस तरीके से पहुंचे कि अर्थ का जो शेप है वो स्फीयर शेप है, ग्लोब लाइक शेप है, ठीक है। तो वहां तक हम किस तरीके से इवॉल्व हुए और इसी के साथ साथ हमने डिस्कस किया था, ठीक है, अर्थ का शेप और थोड़ा बहुत डेटा कि अर्थ का सरकमफ्रेंस कितना है, पोलर रेडी, पोलर डायमीटर कितनी है, ये सारी चीजें हमने डिस्कस करी थी लेक्चर नंबर 6 में। तो जिसने नहीं देखी है वो आई बटन पे क्लिक करो और लेक्चर नंबर 6 तक यानी कि फर्स्ट से 6 तक आप देख सकते हैं, पूरा कोर्स उसमें कवर हुआ है। और आज हम लेक्चर नंबर 7 में ये डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, why earth is suitable for existence of life, यानी कि अर्थ में ऐसा क्या है जो कि इसको सूटेबल बनाता है लाइफ को एग्जिस्ट कराने के लिए। तो ये आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं without wasting any further time, ठीक है। तो why earth is suitable for existence of life, earth में आखिर ऐसा क्या है दोस्तों जो कि लाइफ को स-, यहाँ पर एग्जिस्ट करवाता है, यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स जो है वो जी सकते हैं, यहाँ पर डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स पैदा हो सकते हैं। तो क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो अर्थ में हैं और प्लैनेट्स में मौजूद नहीं है, ठीक है। तो वो चीज़ देख लेते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है all essential elements carbon, hydrogen, nitrogen and oxygen, these are building blocks of life. दोस्तों अगर मैं अर्थ की बात करूं, अर्थ में आपको पता है एटमॉस्फेयर है। अब एटमॉस्फेयर क्या है, लेयर ऑफ गैसेस तो है ना, atmosphere means layer of gases. तो अब एटमॉस्फेयर में कौन कौन सी गैसेस प्रेजेंट है हमारे, कार्बन प्रेजेंट है, हाइड्रोजन प्रेजेंट है, नाइट्रोजन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन प्रेजेंट है, आर्गन प्रेजेंट है, और भी बहुत सारी गैसेस हमारे उसमें प्रेजेंट हैं। और सिर्फ इन गैसेस के प्रेजेंट होने से कुछ नहीं होता है दोस्तों, ये गैसेस प्रेजेंट होनी चाहिए इन अ फिक्स प्रपोर्शन, एक डेफिनेट प्रोपोर्शन में अवेलेबल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई एक गैस की वो बढ़ जाए, एक गैस का प्रोपोर्शन बिगड़ जाए तो हम कह सकते हैं कि हमारी जो लाइफ है वो एग्जिस्ट नहीं करेगी अर्थ में। तो फिक्स प्रोपोर्शन में जो लाइफ है वो अवेलेबल है हमारे अर्थ में। तो ये चीज़ क्या बनाती है, इसको सूटेबल बनाती है यहाँ पर अर्थ में रहने के लिए। अगर हम बात करें मेन गैस की, जैसे कि ऑक्सीजन है, oxygen is the main gas. हम क्या करते हैं, ब्रीथ करते हैं, जो ह्यूमन बींग्स हैं, एनिमल्स हैं, हम ऑक्सीजन को क्या करते हैं, इनटेक करते हैं ऑक्सीजन का, और CO2 का क्या करते हैं, अ, एक्सहेल करते हैं CO2 को। तो ये सारी की सारी गैसेस का फिक्स प्रोपोर्शन में हमारे एटमॉस्फेयर में होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो यही सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है for the existence of life in earth. लेकिन और प्लैनेट्स के केसेस पे ऐसा नहीं है दोस्तों, वहाँ जो है फिक्स प्रोपोर्शन में अवेलेबल नहीं है या कुछ तो गैसेस ही अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए ठीक है।
फिर दूसरा जो फैक्टर है दोस्तों, दूसरा फैक्टर है it is neither too hot not too cold, यानी कि अगर हम अर्थ में बात करें तो एकदम राइट टेम्परेचर है दोस्तों, ना ज़्यादा गर्म है ना ज़्यादा ठंडा है। अब देखो अगर मैं बात करता हूँ सोलर सिस्टम की, तो सोलर सिस्टम में आ गया आपका सन और बाकी के एट प्लैनेट्स। एट प्लैनेट्स में जो सबसे नज़दीक प्लैनेट है सन के वो है मरकरी। अब आप देख सकते हैं कि मरकरी, उसके बाद वीनस, मरकरी और वीनस में जो टेम्परेचर है दोस्तों वो बहुत ज़्यादा है, ये सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट है मरकरी एंड वीनस। और उसके बाद बात करते हैं हम दोस्तों आगे की, जैसे जब सैटर्न है, यूरेनस है, नेपच्यून है, ये सन से बहुत ज़्यादा दूरी पे हैं दोस्तों, यहाँ तक तो सन की जो रेज है वो अच्छी तरीके से पहुँच भी नहीं पाती है। तो वो प्लैनेट्स क्या हैं, बहुत ही कोल्ड हैं, ठीक है। लेकिन अर्थ की पोजीशन, यानी कि अर्थ जो है वो थर्ड नंबर पे, मरकरी, वीनस, अर्थ, उसके बाद मार्स। तो जो अर्थ है वो थर्ड नंबर पे मौजूद है सोलर सिस्टम में। और ये जो थर्ड पोजीशन अर्थ को मिली हुई है दोस्तों, वो ऐसी डेफिनेट पोजीशन है या ऐसी पोजीशन है जहां जिसके चलते अर्थ में ना ज़्यादा गर्म होता है ना ज़्यादा ठंडा होता है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी पोजीशन जो है वो अर्थ को मिली हुई है। इसीलिए दोस्तों हम क्या करते हैं, मिशन मार्स भेजते हैं। मार्स क्योंकि अर्थ से आपको पता है फोर्थ नंबर पे है, मरकरी और वीनस तो बहुत ज़्यादा टू हॉट प्लेनेट है, वहाँ तो एग्जिस्टेंस नहीं कर सकती है लाइफ, इसीलिए हम जो है मार्स के पीछे लगे रहते हैं। मार्स में हम रिसर्च करते रहते हैं, मिशन भेजते रहते हैं, जैसे मॉम मिशन था तो वो मार्स में हम भेजते रहते हैं दोस्तों, ताकि हमें पता चल जाए, क्योंकि मार्स और अर्थ की जो टेम्परेचर होगा वो लगभग लगभग सेम होगा, इसलिए हम मार्स में कुछ करते रहते हैं, थोड़ा कोल्डर होगा as compare to earth Mars. फिर थर्ड चीज है दोस्तों, lot of water, lakes, river, oceans, ठीक है। तो अर्थ में <clears throat> देखो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसको वाटर तो चाहिए ही चाहिए सस्टेन करने के लिए, और अर्थ ऐसा प्लेनेट है दोस्तों जो कि अपने वाटर के लिए ही जाना जाता है। अर्थ में अगर हम बात करें 70.09% है, यानी कि आप 70% ही मानिए, 70% वाटर है, बाकी 30% या 29.1% जो है वो लैंड एरिया है। तो 70% वाटर जिस प्लेनेट में अवेलेबल होगा तो आप कह सकते हैं वहाँ जो है आराम से जो लाइफ है वो एग्जिस्ट कर जाएगी। तो अब देखो जो ओशियन वाटर है वो है 70.09% और इस 70.09% का ही भी 3% जो है हमारे यूजेबल वाटर है या ड्रिंक, ड्रिंकिंग पर्पज के लिए हमारा सूटेबल वाटर है, बाकी का सारा सैलाइन वाटर है दोस्तों। तो आप कह सकते हैं कि अर्थ में जो है वाटर के सोर्सेज अवेलेबल हैं, जैसे कि लेक्स, रिवर्स जो कि फ्रेश सोर्सेज हैं जिनका कि वाटर हम डेली लाइफ में भी यूज करते हैं दोस्तों। और बाकी पूरा अर्थ को हम वाटरी प्लेनेट भी कहते हैं इसी के चलते, क्योंकि वाटर की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा है अर्थ में।
ठीक है, तो ये भी अर्थ को, ये भी एक फैक्टर है जिसके कारण जो अर्थ है वो सुटेबल है फॉर एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ। फिर फोर्थ पॉइंट आ जाता है दोस्तों, protective blanket of ozone layer. अब अर्थ में दोस्तों एक लेयर है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में एक लेयर है जिसका के नाम आप सभी ने सुना होगा, उसका नाम है ओजोन लेयर या ओजोन परत। तो दोस्तों जो ये ओजोन लेयर है वो इतनी इंपॉर्टेंट लेयर है ना दोस्तों, क्योंकि जो सन है, सन तो यूवी रेज को रिलीज करता है, यूवी रेज आती है सन से दोस्तों। तो अब अगर डायरेक्ट यूवी रेज हमारे एटमॉस्फेयर में प्रवेश कर जाए, एटमॉस्फेयर के अंदर से प्रवेश कर जाएं, तो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो ह्यूमंस हों, एनिमल्स हों, सबके लिए जो है वो हानिकारक है। ह्यूमंस के लिए तो वो कैंसर कॉजिंग रे है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो यूवी रेज है वो पूरे के पूरे हमारे जो इन्वायरमेंट है, पूरा का पूरा जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, सबको डिस्ट्रक्ट कर सकती है। लेकिन उससे बचाने के लिए भी अर्थ के पास एक परत है, एक लेयर है जिसका नाम है ओजोन लेयर। तो ओजोन लेयर को हम प्रोटेक्टिव ब्लैंकेट भी कहते हैं, क्योंकि ये यूवी रेज को अपने से पास होने नहीं देती है, ठीक है। यूवी रेज को रिफ्लेक्ट कर देती है वापस, यूवी रेज को अर्थ की तरफ को नहीं आने देती है ओजोन लेयर। और हमारे जो हम गड़बड़ कर रहे हैं, यानी कि जो ह्यूमन बींग्स जो है छेड़छाड़ करते रहते हैं हमारे नेचर के साथ, हमारे एनवायरनमेंट के साथ, तो उसके, उसके चलते अंटार्कटिका और भी कुछ ऐसे, अंटार्कटिका में ये आ, देखा गया कि जो ओजोन लेयर थी वो क्या कर रही है, वहाँ पर होल हो गया है, जिसके कारण यूवी रेज डायरेक्टली आ रही है। तो ये सारी चीज़ें जो है ओजोन लेयर को डिस्ट्रक्ट कर रही है। इसीलिए अभी कोशिश चल रही है कि किस तरीके से ओजोन लेयर को जो है सेव किया जाए, ठीक है, ओजोन लेयर को डेप्लीशन होने से रोका जाए। तो ये सारी जो है इसके लिए बहुत सारी ट्रीटी बन रही है देशों के बीच, और जो ऐसे हार्मफुल गैसेस हैं ओजोन लेयर को डिप्लाई करने वाली, उनको बंद करने की बात भी चल रही है। तो ओजोन लेयर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जो डेप्लीशन हो रहा है वो बहुत ही हार्मफुल है फॉर ऑल द ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। फिर फोर्थ पॉइंट है बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी मीन्स क्या होता है? Degree of variation of life या variety of organism present in the different ecosystem. यानी आप एक इकोसिस्टम ले लीजिए, उस किसी भी इकोसिस्टम में कितने ऑर्गेनिजम्स नहीं, कितने वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स, कितनी वैरायटी के जो ऑर्गेनिजम्स है वो एक इकोसिस्टम में रह रहे हैं, वो चीज़ होती है बायोडाइवर्सिटी। जैसे कि कोई भी आप रीजन ले लीजिए, ये हमारा अर्थ है दोस्तों, अब ऐसे अच्छा शेप मुझसे बन नहीं पाया, और बीच में ये इक्वेटर हो गया, फिर यहाँ पर हमारे ट्रॉपिकल एरिया जो गए, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और कैंसर, ठीक है। तो दोस्तों जो ये ट्रॉपिकल एरिया और ये इक्वेटर वाला, ये इतना एरिया है दोस्तों, यहाँ पर का जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ही अच्छा टेम्परेचर होल्ड किए हुए है, बहुत ही अच्छी जो जूलॉजिकल या बायोलॉजिकल कंडीशंस हैं वो होल्ड किए हुए है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बायो, बायोडाइवर्सिटी है वो ट्रॉपिक्स एरिया यानी कि ट्रॉपिकल एरियाज में सबसे ज़्यादा रहती है, ठीक है। और तो ट्रॉपिकल एरिया में सबसे ज़्यादा रहती है, यहाँ का जूलॉजिकल या बायोलॉजिकल कंडीशन सबसे अच्छा है, तो सबसे ज़्यादा वैरायटी के ऑर्गेनिजम्स आपको इसी एरिया में मिलेंगे। बाकी जो पोलर रीजन्स हैं हमारे नॉर्थ पोल साउथ पोल वाला रीजन, वहाँ पर बहुत कम जो वैरायटी होगी ऑर्गेनिजम्स की वो देखने को मिलती है, क्योंकि बहुत ही कोल्डर रीजन्स है, वहाँ आइसी रहती है हमेशा, ठीक, ठीक है, छः सात महीने तो वहाँ बिल्कुल ठंडे से कोई रह नहीं सकता वहाँ, ठीक है, बिल्कुल आइसी आइस होती है। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो आइस के आइस में भी या उतने कोल्ड एनवायर कोल्ड एनवायरनमेंट में भी सर्वाइव कर, कर पाते हैं, वही रह पाते हैं नॉर्थ और साउथ पोलर रीजन्स में, ठीक है। बाकी सबसे ज़्यादा जो वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं, सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी है वो ट्रॉपिकल एरियाज में पाई जाती है। अब चलते हैं दोस्तों continent and oceans of the world. एक बार मैं आपको स्टार्टिंग से दोस्तों, जब हमने कोर्स के स्टार्टिंग किया था दोस्तों, तो सबसे पहले हमने पढ़ा था यूनिवर्स के बारे में। यूनिवर्स से हम आए थे गैलेक्सी में, गैलेक्सी से हम आए थे दोस्तों सोलर सिस्टम में। सोलर सिस्टम में हमने डिस्कस किया था सन को और उसके बाद एट प्लैनेट्स को, ठीक है, इंक्लूडिंग अर्थ, एट प्लैनेट्स को डिस्कस किया था। अब हम आ रहे हैं दोस्तों अर्थ की तरफ। अब हम अर्थ के अंदर की बात करते हैं। एट प्लैनेट्स डिस्कस कर दिया, अर्थ डिस्कस कर दिया, अब अर्थ के अंदर की बात करते हैं। तो अर्थ में दोस्तों हमें पता है कि सेवेंटी कितना परसेंट वाटर है, सेवेंटी परसेंट के आसपास वाटर है, थर्टी परसेंट के आसपास लैंड एरिया है, ठीक है, कितना मानते हो। तो जो ये वाटर और लैंड एरिया है इसको ही हमने पूरा का पूरा जो है ये डिवाइड किया हुआ है डिफरेंट Continents का नाम देके इनको और डिफरेंट oceans का नाम देके। अब कौन कौन से वो Continents हैं वो आपको मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। अगर हम साइज से बात करें, ठीक है, कि किस कॉन्टिनेंट का साइज बड़ा है, तो उस हिसाब से फर्स्ट नंबर पे आता है एशिया। एशिया सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है साइज के बेसिस पे, और दूसरे नंबर पे आता है अफ्रीका, तीसरे पे आता है नॉर्थ अमेरिका, चौथे नंबर पे आता है साउथ अमेरिका, पांचवें पे आता है अंटार्कटिका, छठे पे आता है यूरोप और सातवें पे आता है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। और अगर हम पॉपुलेशन से बात करें, पॉपुलेशन से भी फर्स्ट और सेकंड नंबर होल्डर हैं एशिया एंड अफ्रीका। उसके बाद यूरोप की पॉपुलेशन ज़्यादा है तो यूरोप आ जाता है, उसके बाद नॉर्थ और साउथ अमेरिका आ जाते हैं, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और उसके बाद अंटार्कटिका। अब अंटार्कटिका में दोस्तों जो है वो जैसे हम पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम ह्यूमन पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं। अंटार्कटिका में बेसिकली ऐसा टेम्परेचर है नहीं कि जो ह्यूमन बींग्स हैं वो वहाँ डेली के लिए सर्वाइव कर पाएँ, तो वहाँ सिर्फ रिसर्च सेंटर्स हैं जो खोले गए हैं, बाकी पॉपुलेशन वहाँ ना के बराबर, ठीक है। तो ये है पॉपुलेशन और साइज के हिसाब से। एक बार मैं आपको मैप में भी दिखा देता हूँ। ये रहा वर्ल्ड मैप। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे बड़ा जो कॉन्टिनेंट एशिया, अभी साइज के हिसाब से दिखा रहा हूँ, हाँ, ठीक है। तो फर्स्ट, फर्स्ट नंबर पे एशिया, ये आप देख सकते हैं सबसे बड़ा है, और उसी के नियर बाई में अफ्रीका कॉन्टिनेंट है सेकंड नंबर का सबसे बड़ा। उसके बाद आ जाता है दोस्तों थर्ड नंबर पे नॉर्थ अमेरिका हमने देखा था, फोर्थ नंबर पे साउथ अमेरिका हमने देखा था, और फिफ्थ नंबर पे हमने देखा था क्या, यूरोप, ये रहा यूरोप।
नहीं नहीं फिफ्थ नंबर पे हमारा सॉरी अंटार्कटिका, फिर सिक्स्थ नंबर पे यूरोप और सेवन्थ नंबर पे था ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ये था on the basis of size, size के बेसिस पे। अब अगर हम बात करते हैं पॉपुलेशन के बेसिस पे, तो सबसे पहले एशिया, फिर अफ्रीका, उसके बाद यूरोप, फिर नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और लास्ट में अंटार्कटिका। यहाँ पर सिर्फ रिसर्च सेंटर है, मैंने बताया था, ठीक है, क्योंकि ये देखो ये पोलर रीजन है एकदम, ठीक है, पोलर रीजन है। सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ पाई जाती है कहा था हमने, ये ट्रॉपिकल एरिया और ये इक्वेटर और ये, ठीक है, या इतने एरिया में सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, हमने कहा था, ठीक है। अब देख लेते हैं oceans के बारे में। तो दोस्तों oceans का यहाँ पर साइज के हिसाब से दे रखा है। सबसे बड़ा ओशियन है दोस्तों पैसिफिक ओशियन, यानी कि प्रशांत महासागर भी जिसको कहा जाता है। सेकेंड नंबर पे है अटलांटिक ओशियन, थर्ड नंबर पे है इंडियन ओशियन, फोर्थ पे है साउथर्न ओशियन और फिफ्थ नंबर पे है आर्कटिक ओशियन। अब आप देख लो मैप में, तो सबसे पहले बात करते हैं पैसिफिक ओशियन की दोस्तों। तो ये रहा पैसिफिक ओशियन। सिर्फ इतना ही नहीं है दोस्तों, पैसिफिक ओशियन यहाँ पर से शुरू होता है एशिया के राइट वाले हिस्से से और जो नॉर्थ अमेरिका है उसके लेफ्ट वाले हिस्से तक, ये पूरा का पूरा जो है पैसिफिक ओशियन है। अब दोस्तों ये इस तरीके से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है। वैसे ये अर्थ क्या है, स्फेरिकल शेप में है, तो ये पूरे क्या होंगे, मिले हुए होंगे, इस तरीके से होगा, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा पूरे मिले हुए होंगे, ठीक है, ऐसे करके एकदम गोलाई में होंगे, ठीक है। यहाँ पर तो ये रिप्रेजेंटेशन के लिए इस तरीके से शो किया गया है, ठीक है। तो ये रहा पैसिफिक ओशियन जो कि सबसे बड़ा ओशियन है। उसके बाद बात कर लेते हैं अटलांटिक ओशियन। अटलांटिक ओशियन दोस्तों नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका और यहाँ पर यूरोप और अफ्रीका, तो इन दोनों के बीच में जो है वो है अटलांटिक ओशियन। ये रहा अटलांटिक ओशियन वाला पार्ट, ठीक है। और उसके बाद बात कर लेते हैं हम आर्कटिक ओशियन की। तो दोस्तों ये रहा ऊपर का हिस्सा, ये आर्कटिक ओशियन है, ठीक है। इंडियन ओशियन की बात करें तो ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट और यहाँ पर ये आ गया इंडियन ओशियन, इंडिया के ठीक नीचे वाला हिस्सा, इंडिया श्रीलंका के जो यहाँ पर ये ओशियन है, इंडियन ओशियन हो गया। और उसके बाद हमने एक साउथर्न ओशियन डिस्कस किया था। साउथर्न ओशियन दो, दोस्तों जो अंटार्कटिका है उसके ठीक ऊपर पे, या अंटार्कटिका के अराउंड जो है वो साउथर्न ओशियन है। इधर पर, यहाँ पर इस मैप में दिखा नहीं रखा है, साउथर्न ओशियन इधर पर अवेलेबल है, ठीक है, या इधर पर मौजूद है, ठीक है। तो ये हो गए दोस्तों सात Continents और पांच oceans. एक बार फिर से मैं बता दूं, साइज के हिसाब से सबसे बड़ा continent Asia, then Africa, North America, South America, Antarctica, Europe और फिर ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। पॉपुलेशन के हिसाब से Asia, Africa, Europe, North America, South America, Australia और अंटार्कटिका, मैंने आपको मैप में भी दिखा दिए। उसके अलावा पांच जो oceans है, सबसे बड़ा पैसिफिक ओशियन, उसके बाद अटलांटिक, उसके बाद इंडियन, उसके बाद साउथर्न ओशियन और उसके बाद फाइनली सबसे छोटा आर्कटिक ओशियन। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो में हमने पूरा डिस्कस कर लिया है कि अर्थ में क्यों लाइफ एग्जिस्टेंस है और उसके अलावा जो Continents हैं अर्थ के अंदर की बात हमने कर दी दोस्तों कि।
Earth को किस तरीके से Continents में बांटा गया है, सेवन Continents और पांच oceans, और उसको साइज के हिसाब से हमने देख लिया कि किस कॉन्टिनेंट का साइज बड़ा है, किस ओशियन का साइज बड़ा है। तो ये सारी चीज़ें हमने आज की इस वीडियो में डिस्कस कर ली हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, और कमेंट में बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, ज़रूर से बताना। और अगर आपको पसंद नहीं आई तो भी आप डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करना कि आपने क्यों डिसलाइक किया, क्या कमी इस वीडियो में रही थी, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में उस कमी को भी रिमूव कर सकें। ठीक है, तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ शेयर जरूर करना दोस्तों इस वीडियो को अपने और भी साथियों के साथ, ताकि वो भी जो है हमारे लेक्चर्स देख सकें, उनकी भी थोड़ी बहुत हेल्प हो जाए। ठीक है, तो शेयर जरूर से कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप लोग कई हैं, हैं जो देखते तो हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सब्सक्राइब जरूर करना और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर देना, ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आपको ढूंढना ना पड़े या आपको बाद में पूछना ना पड़े कि नेक्स्ट वीडियो आई कि नहीं करके। ठीक है, तो आप सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों और शेयर जरूर कर देना। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आगे भी हम इसी तरीके की वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे दोस्तों। एनीवे, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय Bharat। Meet you in next lecture.